ये करण महिपाल जी का प्रश्न है अबोहार से। उन्होंने लिखा है, पांच प्रश्न हैं। भगवान भक्तों के साथ पक्षपात कैसे करते हैं? एक्चुअली अगर रियलिटी में देखा जाए, भगवान कहाँ पक्षपात करते हैं? सूर्य पक्षपात नहीं करता, उसकी किरणें सबके लिए अवेलेबल हैं। हमारे गुरु महाराज Srila Prabhupada जी कहते थे, अगर आप कमरे में बंद हो जाओ, सारी खिड़कियां दरवाजे बंद करो, उसके ऊपर काले कपड़े लगा दो, कट पर्दे लगा दो और अपने ऊपर आंख के ऊपर भी पट्टी बांध दो और बोलो कि मुझे सूर्य की किरणें नहीं मिल रही, दूसरे आदमी को क्यों मिल रही हैं? भाई साहब वो बाहर खड़ा है धूप के अंदर, इसलिए मिल रही हैं। तो भगवान कोई पक्षपात नहीं करते। समझ में आ रहा है? उसको भक्त ऑटोमेटिकली भक्ति करता है तो भगवान के करीब हो जाता है, उसे उनकी कृपा जो है, जो उनमें से कृपा ही कृपा चल रही है, उसको प्राप्त होनी शुरू हो जाती है। ठीक है ना जी? कर्म, कर्म योग धर्म पर्यायवाची कैसे हैं? बड़ा सिंपल। कर्म क्यों करते हो? कार्य यूं करते हो कि आप को फल से जुड़ सको। ठीक है। योग का मतलब क्या है कि कैसे जुड़ें। धर्म का मतलब क्या है कि क्या करें जिससे कि हमारा जो स्वाभाविक धर्म है, जैसे अग्नि का धर्म क्या है? आग, गर्मी। कैसे बढ़ाएंगे आग? गर्मी जब भी तो बढ़ेगी, तो उसमें ईंधन डालो। तो क्या जोड़ें? तो सारों में कर्म कैसे कार्य करें जिससे हम फंसे ना और भगवान Krishna से जुड़ सकें, उस कर्म को भक्ति कहते हैं। योग किससे जुड़ें? भगवान Krishna से जुड़ें। कैसे जुड़ें? भक्ति करके। धर्म गीता में भगवान ने कहा है, भागवतम के अंदर भगवान कहते हैं सवै पुंसाम परो धर्म यतो भक्ति अधोक्षजे, कि सबसे श्रेष्ठ धर्म क्या है? जो हमें भगवान की भक्ति में लगा दे, जोड़ दे। तो तीनों पर्यायवाची शब्द हुए ही नहीं हुए। तो आपने भी लिखा धर्म का अर्थ जरूर है उस वस्तु का वो गुण, परंतु वो धर्म का इफेक्ट क्या है कि वो गुण को पनपाना। हमारा गुण क्या है? जीव रे स्वरूप होए Krishna रे नित्य दास। कि जीव का गुण क्या है? कि वो नित्य Krishna का दास है। तो कर्म कैसे करने हैं? दास वाले। किसके दास? Krishna भगवान के। योग क्या करें? उनसे जुड़कर। संचित कर्म, प्रारब्ध कर्म, आगामी कर्म, क्रियमान कर्म क्या है? देखिए जी, सिंपल है, ये सब कर्मों की अलग-अलग अवस्थाएं हैं। अभी कर्म जो कि बीज के रूप में है, दिख भी नहीं रहे, वो फल है, वो फल आ गया, पड़ा है। फिर एक कर्म क्या है कि कर्म, कि कर्म करने की इच्छा, कर्म करोगे तो उससे क्या मिलेगा? फल मिलेगा। तो ये अलग-अलग अवस्थाएं हैं। एक क्या है कि फल आ गया है आपके हाथ में अभी, ठीक है ना, प्रारब्ध अभी आ गया, उसको भोग रहे हो। एक है अभी वो फूल की स्टेज में है, अभी वो फूल फल नहीं बना। तो ये अलग-अलग अवस्थाएं हैं। तो इन चक्रों में क्यों पड़ो? इन चक्र से निकलने की कोशिश करो ना प्रभु जी। इन चक्रों से भगवान ने सिंपल कह दिया कि इस चक्र से निकलो। कैसे निकलोगे? इन कर्मों के इस चक्रों से निकल के कर्म को भक्तिमय बना दो। सारे कर्म Krishna भगवान के लिए करो, सब। तो इस सारे जो आपने नाम लिए हैं, संचित, प्रारब्ध, अप्रारब्ध, आगामी कर्म, क्रियमानी कर्म, ये सबको खत्म करो। कर्म से बचो, कार्य से नहीं, कर्म से बचो। कर्म वो है जो आपको बार बार नया नया योनि डालता है, नए नए कपड़े पहना देता है, ये शरीर रूपी कपड़े। परंतु कैसे कार्य करें जो भक्ति से ओतप्रोत हो, वो भगवान की संतुष्टि के लिए यज्ञ, साफ का यज्ञ अर्थात कर्मण्य अन्यत्र लोको या अयम कर्म बंधना। यज्ञ के अर्थात विष्णु के लिए कर्म करो, नहीं तो ये कर्म बांध देंगे।